अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे। I am sorry मैं रेगुलरली स्टोरीज़ अपलोड नहीं कर पाती क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ही बिज़ी होती हूँ, तो प्लीज़ आप लोग माइंड मत कीजिएगा। और वैसे भी आप कौन सा सारे लोग सुनते भी हो। आज मैं आपके साथ हार्टलेस का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ और हाँ थोड़ा लेट ही शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ डोंट माइंड। और स्टोरी पसंद आए तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा, नहीं पसंद आए तो हेट कमेंट मत कीजिएगा। और अब इस स्टोरी में आपको वांगजी और विंग के बीच में एक अच्छा रिलेशन देखने को भी मिलेगा क्योंकि आप स्टोरी का एंड ही होने वाला है। तो चलें हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। सुबह हो चुकी थी और विंग जो के अब जिया को लेके ब्रेकफास्ट के लिए जाने वाला था और तभी जैसे आंटी उसके पास ही आई थी। उनके पास कोई पेपर्स ही थे जो वो उसे देने आई थी। आंटी ये सब क्या है? वो जैसे हैरानी से उन पेपर्स को देख रहा था। पता नहीं ये सुबह सुबह ही आई हैं और शायद किसी ने तुम्हारे लिए भेजी हैं। मेरे लिए कोई क्यों ही भेजेगा और मैं तो यहाँ पे बस एक गेस्ट ही हूँ ना, और ये मेरा पता तो नहीं है और किसी को क्या ही पता कि मैं यहाँ पे हूँ और कौन ही मुझे कुछ भेजेगा। विंग को समझ नहीं आ रहा था और आंटी बस वैसे ही चुपचाप खड़ी थी। वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन देख लो तुम्हारे नाम के ही हैं और क्या है इसमें ये तो मैं नहीं जानती। ये देख लो और फिर ब्रेकफास्ट के लिए आ जाओ, तुम्हारे अंकल तुम्हारा वेट कर रहे हैं। वो इतना बोल के अब जा रही थी और विंग जो के हैरानी से उन पेपर्स की तरफ देख रहा था। उसने उस फाइल को खोला था और अंदर के पेपर्स देखे तो जैसे उसकी हैरानी की कोई इंतहा ही नहीं थी। वो प्रॉपर्टी के पेपर्स थे जो कि वांगजी के साइन के साथ थे और वो उसे उसके नाम की प्रॉपर्टी दे रहा था जिसमें वांगजी के साथ साथ ज़ैवोजिन के भी सिग्नेचर थे और उसने उसके हिस्से की प्रॉपर्टी उसे थमा ही दी थी। और विंग को तो सच में हैरत ही हो रही थी। अभी उसने कल ही तो उसको बोला था कि मेरे हवाले कर दो जो मेरा है, और वांगजी ने इतनी जल्दी के साफ कर दिया। उसे सच में यकीन ही नहीं आ रहा था वो ऐसा क्यों ही कर रहा है और कैसे ही उसने ये सब कर दिया। उसे तो पैसे से बहुत ज़्यादा प्यार है और वैसे भी वो बिल्कुल भी विंग से प्यार नहीं करता था जो वो उसके लिए ये सब करता। हम्म, शायद उससे भी हाँ मुझसे बोरियत होने लगी है, वो भी मुझसे जान छुड़ाना ही चाहता है, इसलिए उसने सोचा होगा ना कि जो इसको देना है दे के फारिग करूँ। हाँ बहुत अच्छा किया तुमने, बहुत ज़्यादा ही अच्छा किया तुमने जो मुझे आज़ाद कर दिया और मेरी आज़ादी देने के लिए मुझे उस बंद दरवाजे का ताला खोलने के लिए तुमने चाबी भी दे ही दी है। Thank you so much mister Wang ji.
विंग पेपर्स को पढ़ रहा था और तभी जिया जो कि जल्दी जल्दी सोई थी एकदम फिर से ही उठ गई थी। एक तो बेबी को भी पता नहीं क्या ही मसला है, जब देखो एकदम सो जाती है और कभी उठ भी जाती है। उसने बस हंसते हुए जिया को उठा ही लिया था और अब वो उसे लेके उसे पेपर्स भी दिखा रहा था। देखो बेबी, तुम्हारे पापा ने हमें दे दिया, हमें सब मिल गया, मेरे नानू की प्रॉपर्टी भी, और तुम्हारे पापा ने जो मेरी चीज़ें रखी थी वो भी मुझे सब दे दी हैं। कितना अच्छा हुआ ना, हम देखो एकदम कितने ज़्यादा रिच हो गए। मामा और जिया बस ऐश करेंगे और उस गंदे वाले पापा के पास नहीं रहेंगे। अच्छा हाँ सॉरी, मुझे पता है फिर तुम्हें बुरा लग जाएगा। चलो अब ब्रेकफास्ट का टाइम हो गया है। वो उसे लेके बाहर आ गया था और बाहर अंकल और आंटी अब बैठे हुए थे और उसने जाते हुए किसी को देखा था। वो तीन आदमी थे जो कि एकदम दूर से ही उसने देखे थे और वो अब गाड़ी में बैठ के कहीं जा ही रहे थे। ये कौन थे अंकल? अरे मेरे भाई हैं। अरे आपने मुझे उनसे मिलाया क्यों नहीं? हाँ वो बहुत ज़्यादा जल्दी में थे और मैंने तो उनसे बोला कि रुक जाओ वहीं से मिल के जाना, लेकिन वो बहुत जल्दी में थे। तुम फिक्र ना करो, वो शाम तक आ जाएंगे और वो ज़रूर तुमसे मिलकर बहुत ज़्यादा खुश होंगे। अंकल जो कि विंग से भी ज़्यादा खुश लग रहे थे और उन्होंने विंग को अपने पास ही बिठा लिया। तो क्या आया था उन पेपर्स में? वो तुम्हारी आंटी बता रही थी कि तुम्हें कोई पेपर्स मिले हैं। जी हाँ, वो वांगची आई मीन मेरे हस्बैंड ने बेचे हैं, उसने मेरे हिस्से की प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी है। अरे वाह, ये तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा हो गया। वैसे उस उल्लू की अकल इतनी जल्दी ठिकाने आ जाए कि मैंने सोचा भी नहीं था। अब तुम्हें किस चीज़ का ही वेट है, तुम्हें जल्दी से जल्दी खुद को उससे आज़ाद करवा लेना चाहिए और तुम अपनी एक इंडिपेंडेंट लाइफ जियो अपनी बेटी के साथ, या चाहो तो ये भी उसे दे देना। अंकल बोल रहे थे और जिया जो अब रो ही रही थी, विंग ने उसे एकदम सीने से लगा लिया। मैं अपनी बेटी नहीं दूंगा उसे, ये मेरी बेटी है, ये मेरे साथ रहेगी। अरे हाँ ठीक है, रख लेना, तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी मर्ज़ी चलेगी, जैसे तुम चाहोगे वैसे ही होगा। मेरा बेटा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अंकल जो कि खुशी खुशी बोल रहे थे और आंटी जो कि एकदम चुप ही हो गई थी, वो तो अपना चम्मच भी वहीं पे रख चुकी थी। क्या हुआ आंटी, आप ठीक तो हैं ना? वी ने एकदम से आंटी की तरफ देखा था जिनके चेहरे पे तो जैसे हवाइयाँ ही उड़ रही थी। हाँ मैं ठीक हूँ, ठीक हूँ मैं, ब्रेकफास्ट करो तुम। उन्होंने जल्दी से बात ही बदली थी और विंग अब नाश्ता ही कर रहा था और अंकल जो के पास वी को देख देख के खुश ही होए जा रहे थे। हाँ हद से ज़्यादा ही खुश। और वो क्यों इतना खुश थे ये तो अभी विंग को भी नहीं पता था। ब्रेकफास्ट हो चुका था और विंग अब आंटी की हेल्प करना चाहता था।
नहीं नहीं मैं कर लूँगी, इट्स ओके, तुम बेबी को संभालो। आंटी ने उसे मना ही कर दिया था और विंग अब उनके साथ साथ ही चल रहा था। वो जहाँ जहाँ जाती थी वो साथ साथ ही जाता था और बर्तन रखने के बाद वो अपने रूम में ही आ गई थी। अंकल जो ऑफिस से चले गए थे और विंग ने क्या ही देखा था, आंटी के रूम में तो बैग्स पैक किए हुए थे। आंटी आप कहीं जा रही हैं या अंकल कहीं जा रहे हैं क्या? हाँ वो हम शाम को जा रहे हैं कहीं, वो मेरा बेटा है ना, उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो वो चाहता है हम उसके पास चले जाएं कुछ दिन के लिए। तुम्हारे अंकल और मैं जाएंगे, तो मैं फिर चला जाऊँ क्या वापस? नहीं नहीं तुम अभी रुको, हम शाम को ही जाएंगे और तुम्हें वापस भेज के जाएंगे, फ़िक्र नहीं करो। आंटी बता रही थी और विंग जो कि चुप ही हो गया था, वो देख रहा था। वो बैग्स तो ऐसे ही भरे हुए थे जैसे कोई हमेशा के लिए जाने वाला हो। जी आप भी बात साहब खेल ही रही थी और विंग आंटी के साथ बस इधर उधर घूम ही रहा था और तब भी उसका मोबाइल बजा था। ये फिर से वांगजी ही था। हेलो कैसी हो? ठीक हूँ मैं, थैंक यू सो मच मुझे मेरा हक देने के लिए। और आप मुझ पे एक एहसान और भी कर दो, मुझे डिवोर्स दे दो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता। वी ऐसे नहीं बोलो ना प्लीज़, तुम थोड़ा सोचो ना इस बारे में। मुझे कुछ भी नहीं सोचना और तुम्हें क्या ही लगता है मैं इतना कुछ होने के बाद भी सोचूंगा? मुझे बिल्कुल नहीं सोचना इस बारे में, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। मैं तुमसे डिवोर्स चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे आज़ाद कर दो। और हाँ जिया को तुम भूल जाओ, मैं उसे अपने साथ रखूँगा। प्लीज़ भी ऐसा मत करो। देखो मैं मानता हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा गलत किया, लेकिन तुम एक बार ठंडे दिल से और ठंडे दिमाग से सोचो प्लीज़। देखो तुम रह लोगे मेरे बिना, मैं जानता हूँ तुम मुझसे प्यार नहीं करते, लेकिन जिया का क्या, उसे तो दोनों पेरेंट्स की ज़रूरत है ना। तुम क्या उसे बाप का प्यार दे सकते हो? वो मेरी बेटी है ना, मैं उसे साथ दे सकता हूँ, माँ और बाप दोनों बन के पाल लूँगा, समझ गए तुम? और हाँ जितनी जल्दी हो सके मुझे डिवोर्स दे देना और आप कॉल करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ। तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था और तुमने कॉन्ट्रैक्ट भी साइन किया था कि तुम अपनी आंटी के यहाँ से सीधा यहाँ पे आओगे, समझ गए तुम? और मैं अगर तुमसे अच्छे से बात करता हूँ या मैं अपने रिश्ते को मौका देना चाहता हूँ, इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि तुम मुझे ऐसे दबा लोगे विंग। असूल की बात यही है ना कि तुम गए थे, तुम्हें अपना वादा पूरा करना है। तुम घर आओ फिर हम बाद में बात कर लेंगे। देखा देखा तुम्हारी टोन एकदम से कैसे चेंज हो गई। तुम अभी क्या ही बोल रहे थे कि हम इस रिश्ते को मौका देना चाहते हैं और ये मौका देना चाहते हो तुम। ज़रा सी तुम्हारी बात टाली जाए तो एकदम से तुम्हारे अंदर का जानवर जैसे जाग ही जाता है। बस इसी जानवर के साथ मुझे नहीं रहना।
अच्छा अच्छा, I am sorry, I am sorry, मुझे पास गुस्सा आ गया था। हाँ तो अपना गुस्सा संभाल के रखो। और ठीक है, मुझे याद है, मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ जो किसी के भरोसे का नाजायज़ फ़ायदा ही उठाऊँ। मैं ज़रूर आऊँगा, मुझे याद है, और हाँ जिया को भी लेकर आऊँगा, लेकिन मैं शाम को आऊँगा, अभी नहीं आ सकता, अंकल और आंटी के जाने के बाद। ओके, गुड बाय। उसने एकदम से कॉल बंद ही कर दी थी और वो अब जिया के साथ ही खेलने लग गया था। आंटी जो के पास उसे देख ही रही थी। क्या हुआ आंटी? ये तुम ठीक नहीं कर रहे वी। वो इसका बाप है, चाहे वो तुम्हारे लिए कितना ही बुरा हस्बैंड हो, लेकिन वो इसका तो बाप है ना, और वो इससे प्यार करता है। हाँ तो आपको नहीं पता आंटी, वो कितना ही बुरा है, उसने मेरे साथ क्या कुछ ही नहीं किया, और आप कैसे ही उसको ऐसे फेवर कर सकती हैं? क्या किया उसने तुम्हारे साथ? विंग आप चुप करके बैठ ही क्या था और जिया उसकी गोद में थी। बताओ क्या हुआ है तुम्हारे साथ? विंग जो कि एकदम सीरियस ही हो गया था और वो अपना पास्ट याद कर रहा था, कैसे उसकी ज़िंदगी जहन्नुम ही बना दी थी ना इन दोनों भाइयों ने। एक भाई तो मर गया और दूसरा जो कि आज तक उसकी लाइफ को ऐसे ही बस बर्बाद ही कर रहा है। उसने रोते रोते और बहुत ही मुश्किल से अपनी सारी स्टोरी उनको सुना ही दी थी, कैसे वांग जी ने उसका दोस्त बन के, उसका एतबार जीत के, उसका हमदर्द बन के उसका फ़ायदा उठाया था, कैसे उसका रेप किया था, कैसे उससे फोर्स मैरिज की थी और कैसे वो उससे बांध के रखता था, कैसे वो जानवरों की तरह उसे अब्यूज़ करता था, उसके साथ बुरा सलूक करता था। सब कुछ बता दिया उसने आंटी को। वो उन्हें अब अपनी बॉडी पे लगे वो निशान भी दिखा रहा था और आंटी बस चुपचाप रोते रोते उसकी बात सुन रही थी। आंटी क्या मैं गलत हूँ? बताएं, क्या मेरा फैसला ठीक नहीं है? आप क्या चाहती हैं मैं उसके साथ रहूं, उस जानवर के साथ? वो मेरी बेटी को भी अपने जैसा बना देगा। आंटी मैं उसके साथ नहीं रहना चाहता। तो आप वो क्या चाहता है? वो वो चाहता है हम अपने रिश्ते को मौका दें। तो तुम दो, दो ना। मैं क्यों दूँ मैं? आंटी जो कि थोड़ी देर के लिए चुप ही हुई थी और अब वो जैसे आहिस्ता आहिस्ता ही बोल रही थी, क्योंकि तुम्हें देना होगा। हमेशा एक माँ को ही सेक्रीफाइस करना पड़ता है। तुम जानते हो, तुम्हारी मामा के जाने के बाद तुम्हारे अंकल से मेरी शादी हुई। उन्होंने कभी मुझे दिल से एक्सेप्ट नहीं किया।
वो हमेशा तुम्हारी मामा को याद करते थे, वो उनका पहला प्यार थी, लेकिन वो बस एक हस्बैंड की ड्यूटी निभाते रहे, वो मेरे साथ रहे। और जानते हो मुझे कभी उनसे हस्बैंड वाला वो प्यार नहीं मिला। हाँ कह सकते हो वो एक अच्छे हस्बैंड नहीं बन सके, लेकिन जब हमारे बच्चे हुए तो वो अपने बच्चों के लिए बहुत अच्छे ही फादर थे। वो उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं और चाहे वो मुझसे प्यार ना ही करते हों, लेकिन वो मेरे बच्चों के तो बाप है ना, और मैं अपने बच्चों के लिए उनके साथ रह रही हूँ। और अगर बच्चे ना भी हों तो तुम जानते हो एक औरत और एक ओमेगा के लिए ये दुनिया कितनी बुरी होती है। जगह जगह भेड़िए होते हैं जो उसे नोचने के लिए तैयार ही रहते हैं। समझ रहे हो तुम? आंटी, मुझे एक भेड़िया पहले ही नोच चुका है, अब मैं किससे ही डरूं और क्यों डरूं? हाँ तुम सही कह रहे हो, मैं मानती हूँ तुम्हारे साथ गलत हुआ है, लेकिन ये भी याद रखो कि आज तक उसी भेड़िए ने जिसने तुम्हें नोचा था तुम्हें बाकी सबसे बचा के भी तो रखा है ना। तुम उसकी वाइफ हो, वो तुम्हें बेशक अपने घर में रखता है, लेकिन तुम नहीं जानते दुनिया में कितने कितने बुरे लोग होते हैं। और एक वांगजी को ही तुमने देखा है ना, उससे भी बुरे और उससे भी बदतर लोग होते हैं, बहुत बुरे होते हैं। ये दुनिया किसी अकेले ओमेगा को जो कि तुम्हारी तरह ब्यूटीफुल हो बिल्कुल नहीं जीने देते। एक औरत, एक वाइफ जितना अपने हस्बैंड के घर में सिक्योर होती है वो कहीं भी नहीं होती। बाहर बस एक बार वो निकल जाए तो सब उसे मुफ्त का माल ही समझते हैं। और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे साथ ऐसा हो। अगर वो बदल रहा है तो तुम उसे चांस दो। तुम क्या ही करोगे? क्या तुम अकेले अपनी बेटी को प्रोटेक्ट कर सकते हो? वो एक लड़की है, तुम एक ओमेगा हो, तुम कैसे ही उसे बचा सकते हो? वो उसका बाप है ना, वो उसे संभाल लेगा, वो तुम दोनों को प्रोटेक्ट कर सकता है। और अगर वो तुम्हारे साथ नहीं होगा तो तुम दुनिया की इस भीड़ में खो जाओगे। वो तुम्हें क्या ही लगता है? तुम्हारे पास ये प्रॉपर्टी है तो तुम एकदम बहुत स्ट्रांग हो गए हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पैसे या जायदाद क्या हैं? एक साइन किया तो किसी के पास, कोई और साइन करे तो किसी के पास। ऐसे ही लाइफ है मेरे बच्चे। उसने बेशक तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा किया होगा, लेकिन अब वो सुधरना चाहता है तो तुम उसे सुधरने का मौका दो। वो तुम्हारा हस्बैंड है। और कितने ही लोग होते हैं ना जो गलती या गुनाह करके शर्मिंदा होते हैं, खुद को बदलना चाहते हैं, वरना ऐसे लोग भी होते हैं जो सारी ज़िंदगी बस ढीठ बांध के गुजार देते हैं। वो तुम्हारे लिए फील करता है और देखो तभी उसने आधी प्रॉपर्टी तुम्हें दे दी। वो तुम्हें और अपनी बेटी को अपनाना चाहता है। जो होना था वो हो चुका है, वो बदल नहीं सकता। वांगजी से अलग हो के क्या तुम्हारी गई हुई इज्जत वापस आ जाएगी? नहीं ना।
अगर उसने तुम्हारी इज़्ज़त उतारी है तो उसने तुम्हें इज़्ज़त दी भी तो है ना। उसके अलावा तो कोई तुम्हारे पास नहीं आया। तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ भी, लेकिन अब अगर तुम उससे अलग होगे तो शायद तुम अपने लिए और ज़्यादा मुश्किलों का दरवाज़ा खोल लोगे। मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं जानती हूँ, लेकिन तुम मेरी बहन के बेटे हो, मैं तुम्हारा अच्छा चाहती हूँ। ये दुनिया बहुत बुरी है, किसी पे ट्रस्ट नहीं करना, किसी पे भी ट्रस्ट मत करना, चाहे वो मैं ही क्यों ना हूँ। वो तुम्हारा हस्बैंड है और इस दुनिया में अगर तुम्हारे साथ कोई बुरा हो सकता है तो वो भी वो है, और अगर कोई तुम्हारे लिए सबसे अच्छा सोच सकता है ना तो वो भी वांग जी ही है। समझ गए तुम? आंटी वी को समझा रही थी और वो चुपचाप उनकी बातें सुन भी रहा था और कहीं ना कहीं उसे आंटी सही भी लग रही थी। हाँ, क्या वो वाकई वांग जी के बिना अकेले खुद को और जिया को प्रोटेक्ट कर सकता है? ये सबसे बड़ा सवाल था फ़िलहाल उसके सामने। बाकी दिन भी बस इन्हीं सोचों में गुजर गया था। वांग जी जो कि बार बार ही कॉल करता था और विंग ने परेशानी में कोई भी कॉल नहीं उठाई थी। शाम में बस अंकल भागते दौड़ते ही आए थे और उन्होंने एकदम से आंटी को बोला था, जल्दी चलो हमें जाना है, वो उसकी कॉल आई है जिली की और वो बहुत ज़्यादा बीमार है, वो तुम्हें याद कर रहा है। क्या? हाँ जल्दी चलो। इतनी जल्दी फ़्लाइट? हाँ फ़्लाइट का मैंने अरेंजमेंट कर लिया है, तुम्हें कॉल कर रहा था लेकिन तुम्हारा मोबाइल मिल ही नहीं रहा था। चलो ना जल्दी करो, ठीक है, हमारे बेटे को हमारी ज़रूरत है। लेकिन वी, हाँ वी की तुम फ़िक्र ना करो, उससे जॉनी ड्रॉप कर देगा। उन्होंने शायद किसी का नाम ही लिया था और वी भी वहाँ पे आ गया था। क्या हुआ अंकल, सब ठीक तो है? हाँ वो मेरा बेटा है ना, उसकी तबीयत थोड़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है, हमें जाना पड़ेगा और मैं और तुम्हारी आंटी जा रही हैं और जॉनी मेरा भाई है ना, वो तुम्हें ड्रॉप कर देगा, तुम परेशान मत होना। वो एकदम उससे गले मिले थे और वी जो जैसे परेशान ही हो गया था। और हाँ जिया का और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, हम बाद में मिलने आएंगे। वो जल्दी जल्दी बोल रहे थे और आंटी जो कि अपने बेटे की परेशानी में बस जल्दी से रेडी होके आ ही गई थी। वो वी से आप गले मिल रही थी और उसे फिर से सोचने के लिए कह रही थी और वी ने बस हाँ में सारे ला दिया था। वो जिया को लेके वापस रूम में आ गया था। पैकिंग तो वो कर ही चुका था और अब उससे जॉनी का इंतज़ार था। जॉनी जो कि शायद अंकल का भाई था, जो कि अभी तक उससे नहीं मिला था। और तभी दरवाजे पे नॉक हुआ था। आ जाइए सर, वो वो आए हैं। हाँ उनको बोलो आ जाएं। वो जॉनी ही थे जो कि अपने साथ अपने दोनों भाइयों को भी ले आए थे।
आप? विंग तो उनको देख के जैसे शौक ही हो गया था। वो तीनों कोई और नहीं बल्कि वही थे जो चार दिन पहले उसे होटल में ले गए थे और जिन्होंने उसके साथ वो साफ करने की कोशिश की थी। तुम लोग यहाँ पे क्या ही कर रहे हो? क्या कर रहे हैं? कुछ भी नहीं कर रहे। जो तब नहीं कर सके थे वो अब करेंगे। लेकिन ये तो आंटी का घर है और तुम कौन हो? अरे तुम हमें बताया नहीं हमारे भैया ने, हम उन्हीं के तो भाई हैं ना। और हाँ, आप जल्दी करो, कोई टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कोई है प्लीज़ मेरी हेल्प करो। विंग जो कि आप बहुत ज़्यादा ही डर गया था, वो अब जाना चाहता था। उसने जल्दी से जिया को उठाया था, लेकिन वो तीन लोग थे और विंग उनके सामने अकेला क्या ही करेगा। देखो, हमें तुमसे कुछ भी लेना देना नहीं है, तुम ये बात साइन कर दो। उन्होंने दो फाइल्स उसके आगे ही फेंकी थी और ये क्या ही था? ये क्या है? कुछ नहीं, बस छोटी छोटी फाइल्स हैं और उनके अंदर छोटे छोटे कागजात हैं और उन कागजात पे क्या ही लिखा है कि तुम अपनी खुशी से अपने नाना की प्रॉपर्टी और अपने एक्स हस्बैंड की आधी प्रॉपर्टी मेरे भैया के नाम कर रहे हो। जोनी जो के बोल रहा था और विंग जो के आप शौक ही रह गया। अंकल के नाम क्यों? क्यों नहीं करोगे? ज़रूर करोगे। और अगर तुम्हें अपनी जान और इज़्ज़त प्यारी है। अरे कौन सी इज़्ज़त? उसके भाई ने एकदम से जैसे ऊंची आवाज़ में कहका ही लगाया था। वही इज़्ज़त जो कि इसका हस्बैंड शादी से पहले ही उतार चुका है, कोई इज़्ज़त नहीं है इसकी। तो हम तुमसे बहुत ज़्यादा पोलाइटली बात कर रहे हैं, तो प्यारे लड़के जल्दी से यहाँ पे साइन करो, नहीं तो फिर तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। मैं साइन नहीं करूँगा, ये मेरी प्रॉपर्टी है ना, तुम्हारी नहीं है। और तुम हो ही कौन जो एकदम से इतनी प्रॉपर्टी के मालिक ही बन जाओगे? समझ गए तुम? ये हमें दो, तुम्हें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तुम बस जाओ अपने हस्बैंड के साथ, उसका बिस्तर गर्म करो और उसके बच्चे पैदा करो, समझ गए तुम? वो बोल रहे थे और विंग जो कि आप चुप करके बैठ ही गया था। जिया बेचारी जो कि रोना ही शुरू हो गई थी। अरे वाह, देखो बेबी को भी रोना आ गया है। चलो बेबी की मामा जल्दी से साइन करें और अपने घर जाएं। लेकिन भैया अगर इसने घर जाके कुछ कर दिया या किसी को बता दिया तो? नहीं बताएगा, बिल्कुल नहीं बताएगा। बताओगे क्या? मैं तुम लोगों को छोड़ूंगा नहीं। तुम लोगों की हिम्मत भी कैसी हुई? अंकल कितने ज़्यादा अच्छे हैं और तुम तुम लोग कितने ही बुरे हो। मैं अंकल को बताऊंगा, मैं आंटी को भी बताऊंगा कि तुम कितने बुरे हो। हाँ, अंकल को बताएगा ये। अंकल जो कि खुद हमारे भैया और उन्होंने ही तो ये सब करने को हमें बोला है।
तो बेबी साइन करोगे कि नहीं करोगे? मैं कोई साइन नहीं करूँगा। वो बात साहब गुस्से से बोल रहा था और उसने जिया को हाथ ही काट लिया था। हाँ ठीक है, मत करो, चलो भाइयों आ जाओ, थोड़े कैश करेंगे और फिर इसको मार ही डालेंगे, और जब ये मर जाएगा तो हम इसके थंब का निशान ही ले लेंगे। वैसे भी क्या ही फ़र्क पड़ता है, हमें तो प्रॉपर्टी चाहिए, साइन करके मिले या निशान लगाने से। वो तीनों अब आगे ही बढ़ रहे थे और विंग जो कि एकदम अब डर ही गया था। मेरे करीब मत आना, मत आना मेरे करीब, मैं कह रहा हूँ, तो क्या ही कर लोगे तुम। वो बस आगे आ चुके थे और उन्होंने अपनी अपनी कोट्स और शर्ट्स तो उतार ही फेंकी थी और विंग को बस वो ऐसे भूखे भेड़ियों की तरह ही देख रहे थे। और विंग को आंटी की बात एकदम से याद आई। हाँ, वो नहीं बांट सकता, वो कुछ भी नहीं कर सकता, वो अकेला है, वो कमज़ोर है, वो अपनी बेटी की और ख़ुद की हिफाजत नहीं कर सकता। और अगर वो लड़े भी तो एक से ही लड़ सकता है ना, तीन तीन लोगों से कैसे ही लड़ेगा वो। उसके पास उसकी छोटी सी बच्ची, अगर उन्होंने उसके साथ कुछ कर दिया तो। अच्छा I am sorry, I am sorry, मैं साइन कर दूंगा, लाओ कहाँ साइन करना है, मेरे करीब मत आना, मेरी बेटी को कुछ मत करना। वो एकदम से हार ही मान चुका था और अब उसने जल्दी से उन पेपर्स पे साइन कर भी दिए थे और वो जैसे फ़ाइल लेके आप खुशी खुशी उसे देख भी रहे थे। गुड बेबी, लेकिन हमें इसके साथ कुछ और भी चाहिए, तुम चाहिए हो। जॉनी ने तो एकदम से जैसे विंग को नीचे गिरा लिया था और उसके भाई टोनी ने तो एकदम जिया को खींच ही लिया था और तभी विंग का मोबाइल भी बजना ही शुरू हो गया था। और अब विंग फ़ोन कैसे उठाए, जॉनी ने उसके हाथ ही पकड़ लिए थे। प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मैंने देखो सब प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कर दी है ना, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा, प्लीज़ मेरे साथ कुछ मत करना। विंग अब रो ही रहा था और फ़ोन जो कि बज ही जा रहा था। वांग जी जो कि आंटी के घर के बिल्कुल पास ही था, वो फ़ोन किए ही जा रहा था। वो विंग को लेने आया था और वो इंतज़ार नहीं कर पा रहा था कि वो कब भी आएगा और विंग कॉल कैसे उठाएगा। और तभी जॉनी ने जैसे विंग की पैंट से वो फ़ोन निकाल के उसको ऑफ ही कर दिया था और वांग जी जो कि एकदम गुस्से में आ गया, इसकी ये हिम्मत, इसने मेरा फ़ोन काटा, अभी इसको देखता हूँ, समझता क्या है ये खुद को। हाँ प्रॉपर्टी भी ले ली है और आप देखो बात भी नहीं कर रहा। वांग जी जो कि आप करीब ही आता जा रहा था और उसने जैसे गुस्से से आगे बढ़ना शुरू कर दिया था और तभी उसे जिया के रोने की आवाज़ भी आ रही थी। मेरी बच्ची रो रही है और ये कहाँ ही बिजी है, मेरा फ़ोन भी बंद कर दिया इसने। वो बार बार कॉल मिला रहा था लेकिन विंग जो के पास जॉनी से बचने की कोशिश कर रहा था।